नावी तूफान का असर दिखने लगा है विजयपूर में बीजेपी प्रत्याशी राम नवास रावतनी नामांकन दाखिल कर दिया बुद्नी से कॉंग्रिस प्रत्याशी राजकुमार पठेल परचा दाखिल उन्होंने कर दिया है दो तस्वीरें आपको दिखाते हैं पहली तस्वीर विजयपूर की आप देखे और दूसरी तस्वीर बुधनी की आपको दिखाते हैं यह देखे जहां पर बीजेपी और कॉंग्रस प्रत्याशी नामांकन भराग विजयपूर में नामांकन के बाद बीजेपी प्रत्याशी विजयपूर में रामनवास रावत ने नामांकन दाखिल कर दिया है बुधनी से तस्वीर देख रहा है आप भाराज कुमार पठील कॉंग्रेस से उम्मीदवार है उन्होंने भी नामांकन दाखिल दिया पूरे प्रदेश में प्रदेश में महल बनावा है हमारे महां के प्रत्यासी स्री नामनवास रावत जी अपनी टीम के साथ लगे हैं और जनता का प्रेम दिलार उनको हमेशा छेतर से मिलता रहा है और जब विकास का कार्मा चल रहा ते ऐसे में और विकास की संभावना है मैं उम्मिद करता हूँ कि जनता उनको प्रेम और शने से आशिरवाद देगी और वह भारी बहुत से भी जाए आगे और नामांकन हो चुका है और अब शुरू हो चुका है प्रचार का दौर बुधनी और विजयपुर में जीत के लिए दोनों ही दल दावा ठोक रहे हैं बीजेपी एक जुट है और बुधनी और विजयपुर में जीत होगी MP में फिर चुनाव बढ़ रहा तनाव बात है कि बीजेपी में एक अंतरकले हो बही है दो सीटों पर लड़ाई सियासत गर्माई छेत्री जनता उनके साथ है छेत्री भावना उनके साथ है मध्यपिदेश के दोनों अप्शनाव चाहे विजयपुर हो बुधनी हो भारती जनता पार्टी प्रचेंड बहुमास से जीते हैं दावो में जीत जनता किसके साथ बुधनी और विजयपुर विधान सभाव चुनाव के लिए कौंग्रेस और बीजेपी आमने सामने है जीत के लिए दोनों तरफ से दम भरा जा रहा है कौंग्रेस का दावा है कि इस बार दोनों सीटों पर जीत हासिल करेगी उधर बीजेपी ने भी बड़े बहुमत के साथ जीत का दावा किया है बढ़िया चुनाव हो लड़ेंगे छेत्री जनता उनके साथ है छेत्री भावना उनके साथ है और सबत्री बात है कि बीजेपी में एक अंतर कले हो गई है क्योंकि बहा की जो लोकल लोग है है वो उनके जो कैंडिडेट है भरगव साहब जो विदिशा की है उनको बुद्री छेत्री भावना उबर के सामें आ गई है बुद्री सीट पर बीजेपी का चुना प्रचार तेज हो गया है शिवराज सिंग के बेटे कार्थिके सिंग प्रचार में चुटे हुए है बीजेपी प्रत्याशी रमाकान भारगव के लिए कार्थिके ने भैरुंदा में प्रचार किया इस दोरान कार्थिके ने कहा कि एक परिवार से दो लोगों को टिकट देना सही नहीं है इस बीच कॉंग्रेस ने बीजेपी में अंतरकल है के आरोप लगाए है कॉंग्रेस का दावा है कि बुधनी में बीजेपी नेता नाराज है हलांकि बीजेपी ने पलटवार करते हुए कहा कि पार्टी एक जुठ है अंतरकल है कॉंग्रेस में होती है तो जाहिर सी बात है भाजपा के कारेकरताओं का गुस्सा होना स्वाभावी प्रही बात विजेपुर की तो विजेपुर में तो भाजपा के कारेकरताओं को इस लाएक समझा ही नहीं गया है कि वे कुछ हैं जनता पायटी में कभी नाराज़गी नहीं होती है。 लोगतान्तरिक पायटी है जिसको को पायटी मोका देती है और कमल का पुल्स सभी के लिए उम्मीद वार होता है पूरी पायटी एकजुट होकर काम कर रही है इस फिटबल और बगावत ही तो कउंग्रेस में होती है जीत किसे मिलेगी इसका फैसला जनता करेगी 13 नवंबर को मतदान होगा और 23 नवंबर को नतीजे आएंगे जनता ने किसे अपना नीता चुना है उसी दिन पता चलेगा बीरो रिपोर्ट न्यूज एटी बात चुनाव की हो रही है तो प्रियंका गांधी भी इस बार चुनावी मैदान में कूद पड़ी कल प्रियंका ने केरल के वाइनाट से लोगसभा उक्चनाव के लिए नामांकन भरा था और अब उनकी संपत्ती को लेकर विवाद छड़ चुका है बीजेपी ने वाइनाट से कॉंग्रेस प्रत्याशी प्रियंका गांधी पर बड़ा हमला बोला है बीजेपी प्रवक्ता गौर भाटिया ने प्रियंका गांधी की घोशित संपत्ती को लेकर सवाल खड़े किये बीजेपी ने आरूप लगाया कि चुनावी हलफ नाव में प्रियंका गांधी ने अपती संपत्ती कम घोशित की है और इस पर रॉबर्ट वाडरा ने भी बलटवार किया रॉबर्ट वाडरा ने बीजेपी के आरूपों को सिरे से बेभुनियाद करा दिया और चलिए बापको सुनाते हैं बीजेपी ने प्रियंका गांधी रॉबर्ट वाडरा और गांधी परिवार पर क्या हमला भूला यहां आगे बैटी है श्रीबाती सोनिया गांधी प्रियंका गांधी वाडरा और पीछे बैटे हैं कॉंग्रिस पार्टी के अध्यक्ष मलिका अर्जुन खरगे जी जो की पिछड़ समाज से आते हैं यह क्या दर्शाता है यह दर्शाता है नाम के लिए रादितिक लाब के लिए हम लोग पिछड़ समाज के व्यक्ति को किसी पद पे बैठाएंगे लेकिन रिमोट कंट्रोल से चलाएंगे और बीजुपी के आरूपो पर रॉबर्ट वाड्रा ने बलटवार किया रॉबर्ट वाड्रा ने कहा कि प्रियंका ने हमेशा परिवार और देश के लोगों के लिए मेहनत की है रॉबर वार्डरा ने कहा कि बीजेपी के आरोप बेवनियात जो भी होते हैं कभी भी कोई गलत चीज नहीं हो यह कभी भी प्रूब नहीं हो पाया है और कभी भी अगर कोई भी सवाल है कोई भी एजंसियों का मैं ज और प्रियंका गांधी की संपत्ती को लेकर विवाद चड़ा है चले आपको बताते हैं प्रियंका गांधी की संपत्ती आखिर कितनी नामंकन के दौरान प्रियंका गांधी की ओर से अपने हलफ नावे में दी गई जानकारी के मुताबिक उनके पास जो संपत्ती उसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं दरसल प्रियंका गांधी की संपत्ती 12 करोड से जादा की बताई जाती है और 4.24 करोड चल जबकी 7.74 करोड अचल संपत्ती है बाइंख म्यूचल फंस पीपी एफ में निवेश भी शामल है एक हॉंडा सियाव विकार और 4 किलो से जादा सोना भी उनके पास है इसके लवा 2.11 करोड रुपए कीमत की क्रिशी वाली जमीन और शिमला में 5.6 करोड कीमत का एक घर भी उनकी संपत्ती में शामिल है और चलिए बागे बढ़ेंगे आगे और दूसरी खबर का जिक्र करेंगे बटोगे तो कटोगे पर एमटी में बवाल जारी है इसे बीच कैलाश विजवर्गिये के एक वीडियो ने इसको और हवा दे दी है अब कॉंग्रिस ने बीजेपी पर इसके बाद सीधा अमला बोला है जीतू पटवारी ने कैलाश विजवर्गिये पर निशाना साधा है अब सवाल आता है कि क्यों चुनाव से पहले ही बटेंगे तो कटेंगे याद आता है बात करता है कि बटोगे तो कटोगे वीडियो में दिखाया वीडियो आया सियासि भूचाल लाया निश्चे परूप से जो परिस्थितियां बन रही है देश में उसमें संगठत तो रहना पड़ेगा सोच पर सवाल कॉंग्रेस का बबाद एक बर्ग विशेश के लिए अगर वो एक जुटता की बात कर रहे हैं तो फिर उनके संब्धान की शबत का क्या हुआ पहले बटोगे तो कटोगे का संदेश दिया अब केलाश विजवर्गी ने एक वीडियो सोचल मीडिया पर पोस्ट किया है जिस पर बवाल मचा हुआ है इस वीडियो में भारत के बटवा वारी ने कहा कि बीजेपी की सोच बटवारे की है भारत का संविधान और महापुरुष जियो और जी ने दो का संदेश देते हैं लेकिन विजवर्गी का वीडियो संविधान और महापुरुषों की सोच से अलग है भारती जनता पार्टी का जो सोच है वही बटवारे का ह और मैं मानता हूँ कि देश का जो सभिधान है वो एकता और अखंटा की बात करता है देश का सभिधान जोडने की बात करता है भारत की प्राचीन सभिता और परंपरा भी जोडने की बात करती है सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कली कहा है चर्ण चुन जी ने कि देश की प्राचीन जो इतियास है वो जी और जीने दो वाला है देश विवाजन भी कॉंग्रेश ने कराया और आज भी कॉंग्रेश इस तरह की जातिकत विवाजन हिंदूों के कराकर हिंदूं को कभी बामन, कभी ठाकोर, कभी कुर्मी, कभी कहार, कभी लोधी, कभी गडरिया, कभी एरबार, कभी बालमिक, कभी जाती, कभी जैन, कभी बौध, कभी शिक, इस तरह बाट कर अपनी पॉलिटिक्स को कहरे कर दें प्रदेश के धर्म और संस्कृती मंत्री धर्मेंदर सिंग लोधी ने भी कहा था कि जिस तरह की परिस्तितियां देश में बन रही है उसे देखते हुए हिंदू को संगठित रहना पड़ेगा निश्चत रूप से जो परिस्तियां बन रही है देश में उसमें संगठत रहना पड़ेगा और संगठत रहने से ही सबका कल्यार है ये कुल मिला के उसका संदेश है तो वो ही मैं कह रहा हूँ संगठत रहना पड़ेगा एक बर्ग विशेश के लिए अगर वो एक जुटता की बात कर रहे हैं तो फिर उनके संब्धान की शपत का क्या हुआ भाजपा की उस नारे का क्या हुआ सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास ये तो सबके विनाश की तरफ की बात चल रही है माननी मंत्री जी को अपने बयान पर वापिस घौड करना चाहिए फिलाल के लाश विजवर्गी के वीडियो पंस्यासी उपाल है कॉंग्रेस ने बीजेपी पर समाज को बाठीने के आरूप लगाए है बटोगे तो कटोगे पर बयान बाजी जारी है ब्यूर रिपोर्ट न्यूज लिए अंकिता की घर वापसी हर हाल में करवाना है फिर नहीं होने देंगे हिंदू बेटियों के 40 टुकड़े अंकिता घर लोटाओ ये जिहादी है अंकिता ये फ्रेम नहीं लव जिहाद है ये सब तक्तियों पर लिखा गया और हम वेना बश्वर से प्रात्ना कर रहे है कि आगे भविष्य में जो मुस्लिम योकोदारा लव जिहाद फिला जा रहा है उसको लेकर जो लड़कियों को बहला फुसला कर उनके साथ शादियां किये जाती है और बाद में वही लड़कियां पेतिस टुकड़ों में फिर चाप बिमार कारवाई कर रहे हैं और दुकानों का निक्षण कर मावा मिठाई और नमकीन के सेंपल भी लिए गए हैं और जैसे जैसे त्योहार नजदी का रहे हैं वैसे वैसे प्रश्यासन भी अलट मूट पर नज़र आ रहा है और चलिए बापको एक ऐसी तस्वीर दिखाते हैं जोसे देख कर आप भी विश्वास नहीं कर पाएंगे यह तस्वीर चंदवारा की है जहां एक वैक्ती मौज मस्ती में नाच रहा है लेकिन अगले पल ऐसा कुछ हो जाता है कि किसी को विश्वास नहीं होता दरसल पल भर में खुशियों वाले माहोल में मातम चा जाता है देखिए कैसे एक शक्स नाच रहा है और नाचते नाचते उसे हाट अटाइक आजाता है यह दो तस्पिरें देखिए आप यह पूरा घटना खरम हुआ है एक शक्स अचानक नाच रहा है कुशी से जुम रहा है लेकिन तभी अचानक उसे अटाइक आता है और वो जमीन पर गिर जाता है और मौत का पता नहीं है किसी भी समय आ सकती है चाहे कोई हस रहा हूँ यह कोई नाच रहा हूँ लेकिन दिल कप साथ छोड़ दे यह नहीं पता किसी को भी रिवाबेक यूवक अपने दोस्तों के साथ जम कर हस रहा था और इसी दौरान उसे हाट अट अटाक आया और उसक बात भी कहीं है कि और सत्ना की बात कर लेते हैं सत्ना के को टर नगर परिशत में महिला सिविल एंजिनियर को पेड के नीचे अपना ऑफिस लगाना पड़ा अभा बाइक से उसे जिसके चलते महीला सिविल इंजिनियर को परिशानी भी होती है महीला इंजिनियर की माने तो कुछ दिनों तक वो अध्यक्ष के चैंबर में रही अपना काम कास करती थी लेकिन अध्यक्ष ने उन्हें अपने चैंबर से बाहर निकाल दिया और परिशान करने के लिए चैंब पूरी रात्री में पूजन किया जा सकता है अरे जो इस लोब कहरा सास्त के रहा भाई उसको तो मानेंगे